Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको फोर फाइव ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी designing फ्रॉक बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें नीचे की साइड हमने ये फ्रिल लगा दिया है और ऊपर की साइड डोरी लगाया है और फ्रिल लगाया है। इसमें हमने टू मीटर फैब्रिक लिया है। ये बहुत ही प्यारी फ्रॉक बनकर तैयार हो जाती है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने योक के लिए थ्री पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ अलेवन इंच है। ये थ्री पीस यहाँ पर हमने इसके ले लिए हैं, जिसकी लेंथ अलेवन इंच है और चौड़ाई में ये फिफ्टीन इंच है। अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ पर हमने इसको फोल्ड कर लिया है। सिक्स लेयर हमारी ये हो गई हैं। शोल्डर हमें इसका फाइव इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें फाइव पॉइंट फाइव इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम इसमें सीधा निशान लगा लेते हैं। यहाँ से हमें इसको चकोर कर देना है। आर्म होल में हमें इसके गोलाई कर देनी है। यहाँ से फिटिंग के लिए आधा इंच पर हम निशान लगा लेते हैं और इस निशान को ऊपर तक मिला लेते हैं। इससे हमारी फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। नीचे की साइड से हम आधा इंच पर निशान लगा लेते हैं और इसमें गोलाई कर देते हैं। इससे फ्रॉक साइड से लटकती नहीं है। टू इंच की चौड़ाई का गले का निशान लगाते हैं हम और टू इंच की ही लंबाई का लगाते हैं। अब हम इसको cutting कर लेते हैं। यहाँ से हमें डालदार cutting कर लेना है इसको और यहाँ से शोल्डर पर से हमें हल्का सा ढालदार cutting कर लेना है, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे इसकी शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। नेक भी यहाँ पर हमने cutting कर लिया है। ये देखिए थ्री पीस हमारे हो गए हैं। एक पीस हम इसमें से अलग कर लेते हैं। ये हमारा बैक का पीस है। इसमें हम थ्री इंच बैक साइड से कट कर लेते हैं ताकि बेबी के सिर में पहनाने में परेशानी ना हो। बैक का नेक हम इसका छोटा बनाएंगे। ये टू इंच की हमने स्ट्रिप ली है चौड़ाई में और लंबाई में फोर इंच की ली है। इसको बीच से हम कट कर देते हैं और यहाँ पर रख कर इसको लगा देते हैं। ये बैक साइड का हमारा पीस हो गया है। फ्रेंड्स, ये फ्रंट साइड के हमारे पीस हैं। दोनों पीस में हमने टू इंच का नेक कट किया हुआ है। टू इंच का नेक हम इसमें और कट कर लेते हैं। टोटल नेक हमारा फोर इंच का है। इसका बैक नेक हम छोटा बनाएंगे और फ्रंट नेक बड़ा बनाएंगे। ये देख सकते हैं दोनों पीस हमारे कट हो गए हैं। यहाँ पर दोनों पीस हमने इसके मिलाते हुए रख लिए हैं। इस जगह से चौड़ाई पे हम वन इंच का निशान लगा देते हैं और लंबाई में भी हमें इसको वन इंच का निशान लगा देना है। अब ऊपर की साइड से नेक के बराबर में से भी हमें यहाँ पर इसके वन इंच का निशान लगा देना है। अब नीचे के निशान में गोलाई करते हुए ऊपर के निशान से हमें इसको मिला देना है।
ये दोनों निशान मिला दिए हैं हमने। अब हम इसको cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन हमें सिर्फ फ्रंट के एक पीस में बनाना है, एक पीस हमें फ्रंट का ऐसे ही रहने देना है। ये हमने टू इंच की स्ट्रिप ली है, इसको हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है। ये हमने पाइपिंग ली है वन पॉइंट फाइव इंच की। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए। ये दो पीस हमने घेरे के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ सेवनटीन इंच है और चौड़ाई में ये थर्टी इंच है। हमें इसको एक साइड से फोल्ड कर लेना है दोनों पीसों को और एक साइड में हमें इसके चुन्नटें डालनी है। ये एक फ्रंट में डिज़ाइन के लिए हमने पीस लिया है, जिसकी लंबाई सेवनटीन इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टी इंच है। हमें इस पर यहाँ पर सेवन इंच का निशान लगा देना है और इस साइड में हमें इसके वन इंच का निशान लगाना है। अब इस वन इंच के निशान से हम सेवन इंच के निशान को मिला देते हैं। ये निशान यहाँ पर हमने मिला दिया है। अब हमें इसको cutting कर लेना है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये पीस हमने काट कर अलग कर लिया है। अब हमें यहाँ पर प्लेट्स का निशान लगा लेना है वन पॉइंट फाइव इंच की। वन पॉइंट फाइव इंच की यहाँ पर हमें प्लेट्स का निशान लगाना है और ऐसे करते हुए हमें प्लेट्स इसमें डालनी है। पूरे घेरे पर हमें ऐसे ही अपनी प्लेट्स डालकर इसको तैयार कर लेना है वन पॉइंट फाइव इंच की। हमारी प्लेट्स डलकर इसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बैठ जाएगा। ये सबसे पहले फ्रेंड्स फ्रंट साइड के फ्रिल की हमने पट्टी ली है, इसको हम डबल कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। जब हम इसमें चुन्नटें डालें तो ये खुले नहीं। अब हमें इसमें बारीक बारीक सी प्लेट्स डाल लेनी है। पूरा फ्रिल हमें अपना ऐसे ही प्लेट्स डालकर तैयार कर लेना है। ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से हमारी प्लेट्स डल रही हैं। इसी तरीके से हमें पूरे फ्रिल में अपनी प्लेट्स डालकर इसको तैयार करना है। ये प्लेट्स हमारी डलकर तैयार हो गई है। अब ये जो फ्रंट का पीस है, डिज़ाइन के लिए हमने cutting किया हुआ है, इस पर हमें रखना है इसको। बिल्कुल बराबर हमें फ्रिल की चुन्नटें लेनी है। अगर आपकी चुन्नटें कम या ज़्यादा हों तो आप उसको माप कर चुन्नटें डाल भी सकती हैं और एक दो चुन्नटें खोल भी सकती हैं। फ्रेंड्स, ये अब इसको हमें फोल्ड कर लेना है ऐसे करते हुए, और जो इसकी सिलाई अंदर की साइड की आई हुई है वो इस फैब्रिक के नीचे हमें कर लेनी है, फ्रिल के नीचे नहीं करनी है, और उस पर एक सिलाई हम लगा लेते हैं।
ये हमने इस पर सिलाई लगा ली है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी designing ये तैयार हो गई है। अब इसके बराबर में हमें मशीन के एक पैर की सिलाई और लगानी है, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है फ्रिल। ये हमारा फ्रिल सेट हो गया है। यहाँ से एक्स्ट्रा फ्रिल हमने काट दिया है। ये जो हमारा हिस्सा है इसको अंदर की साइड को हम फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब हम अपना योक का दूसरा पीस लेते हैं और उसके ऊपर इसको सेट करते हुए रख लेते हैं। एक कच्ची सिलाई हम इसके ऊपर लगा लेते हैं जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। ये पीस हमारा बहुत अच्छी तरीके से सेट हो गया है। इस पर सिलाई लगाने के बाद ये देख सकते हैं कितनी प्यारी सी इसकी designing बन गई है। अब हमें बैक के पीस में ये स्ट्रिप ले लेनी है, जो हमने रेब की पाइपिंग काटी हुई है उसको हमें फोल्ड करना है और इस पर एक किनारे पर सिलाई लगानी है। ये हम डोरी बना रहे हैं designing में योक में लगाने के लिए। आप चाहे तो पलटने वाली डोरी भी इसमें बना सकती हैं। ये हमारी डोरी बनकर तैयार हो गई है। इसको हम दो हिस्सों में कर लेते हैं। एक हमें यहाँ पर योक के साइड में लगानी है, नीचे की साइड से थोड़ी दूरी पर हमें डोरी लगानी है और एक यहाँ पर लगानी है। इसी की सीध में हमें दूसरी डोरी लगानी है। फ्रिल के नीचे की साइड हम ये डोरी लगा देते हैं। अब हमें दोनों डोरी को ऐसे करते हुए बांध लेना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी प्यारी सी इसकी designing बन गई है। ये बैक नेक है हमारा। स्ट्रिप को हम ऐसे रखते हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। अब इसको हमें दूसरी साइड में मोड़ देना है। बीच में हमें हल्का सा कट लगा लेना है। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। सब फैब्रिक हमें इसी पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगानी है, जिससे ये पट्टी अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और अंदर को मोड़ने में परेशानी नहीं होती है। अब हमें इसको फोल्ड कर लेना है और इसके किनारे पर एक सिलाई लगानी है। नीचे का हिस्सा हम इसका चकोर कर लेते हैं। इस साइड भी हमें ऐसे ही इसके सिलाई लगानी है।
ये आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी पट्टी बनकर तैयार हो गई है। अब हमें योक के दोनों पीस ले लेने हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम स्लीव्स या पाइपिंग वगैरह लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। अब ये हमने आर्म होल की पाइपिंग ली है, इसको हम ऐसे करते हुए लगा देते हैं। अंदर की साइड में कट लगाने हैं और इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है, जिससे इसको अंदर को मोड़ने में परेशानी नहीं होती है। अब हमें इसको फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर किनारे पर सिलाई लगानी है। ऐसे ही हमें अपने नेक में भी इस पट्टी को लगाना है। ये देखिए पट्टी हमारी बनकर तैयार हो गई है। ये कितनी प्यारी सी पट्टी बन गई है इस साइड में, और नेक में भी हमें अपने ऐसे ही पाइपिंग लगा लेनी है। ये देख सकते हैं हमने पट्टी अपनी लगाकर तैयार कर ली है। अंदर की साइड की हमने इसमें सभी पट्टियाँ लगाई हैं। ये हमारा नीचे का घेरा है, इसमें हमें ऐसे करते हुए चुन्नटें डाल लेनी है। ये प्लेट्स हम बैक साइड के घेरे में डाल रहे हैं। फ्रंट साइड के घेरे में भी हमें ऐसे ही प्लेट्स डालकर तैयार करना है। अब बैक साइड का योग और घेरा हम एक साथ जोड़ लेते हैं। नीचे की साइड से चुन्नटों को सेट करते रहना है और घेरे को अपने जोड़कर तैयार कर लेना है। ये हमारा घेरा और योग जुड़कर तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं इसकी प्लेट्स भी कितनी ज़्यादा प्यारी आई है। अब हमें दूसरा घेरा अपना ले लेना है और उसमें भी चुन्नटें डालनी है। ये फ्रंट साइड के घेरे में हमने चुन्नटें डाली हैं। अब हमने फ्रंट साइड के जो ऊपर का designing घेरा है हमारा, उसमें प्लेट्स डालनी है। 1.5 इंच की हमें इसमें प्लेट्स डालनी है। पूरे घेरे में हमें अपने ऐसे ही प्लेट्स डालकर इसको तैयार करना है। ये हमारी प्लेट्स डल गई हैं। ये देख सकते हैं इसका लुक कुछ इस तरीके से बैठ गया है। अब हमें इसको नीचे की साइड से फोल्ड कर लेना है। फ्रेंड्स, नीचे की साइड नीचे की साइड हमारी रेब आ गई है, इसलिए हमें इसको खींचना नहीं है। ढीले हाथ से कपड़े को ढीला ढीला छोड़ते हुए हमें इसको फोल्ड करना है। अगर आप इसको खींचकर सिलाई लगाएंगी तो आपका घेरा नीचे से ज़्यादा हो जाएगा।
ये एक सिलाई हमने लगाकर घेरे को फोल्ड कर लिया है। अब हमें इसमें यहाँ पर किनारे पर एक सिलाई और लगा देनी है। ये सिलाई भी हमें ऐसे ही ढीले ढीले छोड़ते हुए लगानी है। फैब्रिक को हमें किसी भी जगह से खींचना नहीं है। दो सिलाई लगाकर ये घेरा हमारा बहुत अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाता है। ये देख सकते हैं प्लेट्स हमारी डलकर इस तरीके से बैठ गई हैं। अब हम इसको नीचे के घेरे पर सेट कर देते हैं एक सिलाई लगाकर, जिससे जब हम ये इसको योग में लगाएं तो हमारा घेरा कोई सा भी कम या ज़्यादा ना हो। ये देखिए, अब हम इस साइड से भी इसको फोल्ड कर सिलाई लगा देते हैं। ये हमने यहाँ पर सेट कर दिया है बहुत अच्छी तरीके से और ऊपर के पीस पर प्लेट्स पर हमने आयरन कर ली है। ये देख सकते हैं कितनी प्यारी सी ये सेट हो गई है। अब हमें फ्रॉक का नीचे वाला घेरा फोल्ड करना है। आप इसको अपनी मर्ज़ी से बेबी को पहनाकर फ्रॉक को कम या ज़्यादा भी फोल्ड कर सकती हैं। बैक साइड का घेरा भी हमें ऐसे ही फ्रॉक का फोल्ड करना है। जितना हम फ्रंट साइड का घेरा फोल्ड करेंगे इतना ही हमें बैक साइड का फोल्ड करना है। अब हम इसके साइड में इस designing पीस को सेट कर देते हैं और इस पर सिलाई लगा देते हैं। ये अब हमारा अच्छी तरीके से इसके ऊपर सेट हो गया है। अब हमें अपना फ्रंट का योग ले लेना है और घेरा और योग एक साथ जोड़कर तैयार कर देना है। नीचे से हाथ से हमें चुन्नटों को सेट करते रहना है। ये देखिए हमारा ये घेरा और योग एक साथ जुड़कर तैयार हो गया है। कितनी प्यारी सी ये फ्रॉक हमारी बन रही है। अब हम इसमें साइड में फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, साइड में फिटिंग की सिलाई आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर चौड़ाई में थोड़ी इससे ज़्यादा भी लगा सकते हैं। यहाँ से पक्का करते हुए हम निकाल लेते हैं। इस साइड भी हमें फिटिंग की ऐसे ही सिलाई इसको लगा देनी है। ये हमने दो पीस लुप्पियों के लिए लिए हैं, जिसकी लंबाई और चौड़ाई थ्री इंच है। इसको हम फोल्ड कर लेते हैं और इसके बीच में डोरी को रख लेते हैं और यहाँ पर पक्का करते हुए इसमें सिलाई लगा देते हैं और नीचे का हिस्सा उठाते हुए बीच में इसके रख देते हैं।
ऐसे करते हुए हम इस पर सिलाई लगा देते हैं। अब इसको हम पलट लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये लुप्पी बनकर तैयार हो गई है। एक बार और हम बता देते हैं आपको, लुप्पी को, फैब्रिक को हमें फोल्ड कर लेना है और लुप्पी इसके बीच में रख देनी है और नीचे के कोने का आधा हिस्सा उठाते हुए इसके बीच साइड में कर देना है। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी designing फ्रॉक बनकर तैयार हो गई है और बहुत आसानी से आप इसको घर पर बना सकते हैं। हमने स्टेप बाय स्टेप वीडियो में आपको बताया है। ये यहाँ से डोरी हम इसकी बांध देते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।